आपके लाइफ में कितना भी बुरा टाइम क्यों ना चल रहा हो पर आप अगर देखने का नजरिया बदलो तो सब कुछ ब्यूटिफुल लग सकता है इसी एक ब्यूटिफुल मैसेज के साथ आज की मुवी आती है All the Bright Places यह Hollywood romantic movie आज में आपको explain करने वाला हूँ यह movie इसी नाम के novel पर based है इस movie को बहुती beautifully shot किया किया है इस movie के music, dialogues बहुती best है तो सलिए इस beautiful movie को explain करना start करते है movie start होती है और हमें हमारा main character Theodore दिखता है Theo को jogging करना अच्छा लगता है पर आज वो एक अलगी चीज़ देखता है हमारी और एक main character में दिखती है जिसका नाम होता है Violet Violet breach पर खड़ी हुई है और अब वो suicide कर सकती है Theo यह देखता है और वहाँ से भागते भागते उसके पास आजाता है यह उसे दूर से देखनी पा रहा था यह उसके पास आता है और कहता है कि तुम कर क्या रही हो जब Violet मूरती है तब Theo उसे पहचानता है यह दोनों एक की स्कूल में बढ़ते है Violet उसे कहती है कि प्लीज यहाँ से चले जाओ Theo इसे चोड़ कर नहीं जा सकता कहता है कि यह सही नहीं होगा अब Theo भी इस ब्रीज पर चड़ जाता है Violet कहती कि कर क्या रही हो और यह इस ब्रीज पर खेलने लग जाता है Violet को डर लगता है और फिर यह दोनों नीचे आ जाते है Next day एक दूसरे से फिर से स्कूल में मिलते है पर इन दोनों में awkward silences है इसके बाद हम देखते हैं कि Theodore अपने counsellor के पास आया हुआ है Theodore ने previous में किसी से जगड़ा किया था इसी वज़े से उसे counsellor के पास आना पड़ता है एक counsellor उसके life के बारे में उसे बुच्छता है पर Theodore इसे seriously ने लेता उसे नहीं लगता कि एक counsellor उसे किसी भी तरीके से help कर सकता है इसके बाद हमें lunch break दिखाया जाता है lunch break में Violet को उसे मिलने के लिए एक उसका friend आता है यह उसका ex-boyfriend था इसके science हमें movie में दिखाये गए है Violet इसे बात नहीं करना चाहती Theodore भी इसी lunch room में होता है यहाँ पर अपने friend से Violet के बारे में पूछता है हमें पता चलता है कि Violet की sister मर गई थी उसे बहुत ही दुख हो रहा था इसी वज़े से वो breach पर थी Theodore के friend उसे पूछते है कि तुम उसमें क्यों interested हो Theodore किसी में भी interested है यह बहुत ही अजीब हुने लगता है Theodore के दो ही friend होते है पर यह उसके best friends होते है Theodore भी हसता है और मानता है कि हाँ यह ज़रा weird तो है शाम घर पर आता है तो उसकी sister को उसके counselor को already call आया हो आता है उसकी sister उसके लिए worried होती है Theodore कहता है कि अपसे मैं ज़रा अच्छा से behave करूँगा मैं इससे deal कर लूँगा पर sister उसपर believe नहीं करती वो कहती ही कि मुझे पता है कि तुम किस तरह से चीजों से deal करते हो उसकी sister उसे कहती ही कि freeze में तुमारे लिए actual खाना मैंने बनाया है ऐसा भी कुछ भी मत खा लेना और वो अपने जॉब के लिए चली जाती है Theodore की sister ही उसका सब कुछ खयाल रखती है Theodore की mother जादा तर बहार ही रहती है ये दोनों brother sister एक दुसरे से बहुत प्यार करते है Theodore के लिए उसकी sister एक mother की तरह ही है रात में Violet parents के साथ dinner कर रही होती है तब उसके फादरों से पुछते है कि आज का दीन तुमारा कैसा था हमारे लिए भी ये बहुत ही difficult था Actually में ये वही दिन है जब Violet की sister मरी थी उस incident को एक साल अब हो चुका है Violet आज बहुत ही upset थी मदर भी सब को cheer करने के लिए जिस तरह से हमेशा से cake बनाती थी वैसा फिर से cake बनाती है पर Violet को अभी एक खाना नहीं होता वो upset होकर वहाँ से चली जाती है रात में थी वो Violet के बारे में इंटरनेट पर सर्च करता है Violet और उसकी sister के एक website थी चाहा पर उनके बहुत सारे photos होते है यह वो देखता है Violet को writing भी अच्छी लगती है जो उसने अपने blog पर लिखी होती है रात में थी ओड और Violet की sister के memorial place पर भी जाकर आता है अब next दिन आता है class चल रही होती है तो यह Violet आती है और उससे एक कुरसी गीर जाती है सब लोग उस पर हसने लग जाते है थीओ भी अपनी कुरसी लेता है और fake देता है और सब लोग हसना बन कर देते है थीओ को सब लोग free की समझते है थीओ ने अभी जो किया यह देखकर Violet उसकी तरफ देखती है यह जो क्लास चल रहा है यह जो क्रिफिका है इसमें इन सब को assignment दिया जाता है वो जीस जगा पर रह रहे है उसके आस पास के सब wonders उन्हें देखकर आने है इन में से दो wonders के बारे में इन्हें लिखता है यह उनका school project है इसमें वो partner भी choose करते है तियों कोई idea अच्छा लगता है और violet का वो partner बनना चाता है वो violet के पास जाता है और कहता है क्या तुम perfect day पर believe करती हो violet को एक perfect day देना चाता है और violet कहती है मुझे से सवाल बुशना ज़रा गलत है रात में violet अपनी मदर से बात करती है उसे प्रोजेक्ट नहीं करना कहती है कि मैंने teacher को समझने की कोशिश की पर उन्होंने कहा कि कब तक तुम घर में बेटी रहोगी तुम्हें ज़रा बाहर निकलना चाहिए मदर कहती है कि उन्होंने सही कहा है तुम्हें यह करना चाहिए आज रात party होने वाली है वाइलेट की friend ने उसे invite किया था तो इस party में चली जाती है इस party में वाइलेट को फिर से उसका ex boyfriend मिलता है वो उसे कहता है कि चलो कहीं बाहर चलते है वाइलेट कहती है कि मुझे जल घर जाना है यह कहता है कि कब तक तुम उस accident को लेकर upset रहोगी तुम्हें move on कर लेना चाहिए यह उसे practically push ही कर रहा होता है वाइलेट उस पर नाराज हो जाती है और चली जाती है थोड़ी दर में वाइलेट को इंस्टाग्राम की एक notification आती है थियो ने उसकी गाना काते हुए एक वीडियो बनाई होती है और उसमें वाइलेट को tag करता है इस गाने के पहले उसे कहता है कि मुझे call को मुझे तुमसे बात करनी है और एक गाना होता है कि मैं उसे breach पर मिला वो suicide करने वाली थी यह बहुत ही funny गाना हो भनाता है और उसे बात करने के लिए कहता है वाइलेट गुसा हो जाती है और उस post को delete करने के लिए थियो को कहती है थियो delete कर देता है और कहता है कि मुझे तुमसे बात करनी है मुझे लगता है कि हम फिर से उस horrible time से नहीं गुजर सकते वायलेट कहती है कि ये क्या कह रहे हो तियोडर कहता है कि ये एक book का quote है पुछता है क्या मैं तुम से अब मिल सकता हूँ ये दोनों फिर walk पर चलते हैं तियोडर फिर वायलेट से कहता है कि मैंने तुमारी website देखी वो बहुत ही beautiful थी तियोडर कहता है कि मुझे पता है कि ब्रीज पर accident हुआ था वायलेट कहती है कि तुम्हें worry करने की कोई भी जरूरत नहीं है मैं आप suicidal नहीं हूँ तियोडर हसता है और कहता है कि मैंने तुमारी जान बचाई है वायलेट कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है पर तियोडर कहता है कि हाँ ऐसा ही है वायलेट फिर उसे बोचती है कि तुम मुझे चाहते क्या हो तियो कहता है कि तुम्हारे साथ मैं प्रोजेक्ट करना चाहता हो वैलेट कहती कि मुझे इसमें इंटरेस्ट नहीं है तियो कहता है कि बाहर जाना लोगों से मिलना तुम्हारे लिए अच्छा हो सकता है वायलेट बोलती है कि मुझे लोगों से मिलना अच्छा नहीं लग रहा लोग बहुत ही घटिया होते हैं थियो कहता है कि सच कहे रही हो पर कुछ लोग सच मुझ में तुम्हारा अच्छा भी चाह सकते है याने कि खुद के बारे हुँ यो कहता है थियो फिर कहता है कि हमें जाना चाहिए, छोड़ी छोड़ी चीज़ें भी बहुत बड़ा कुछ हमें दे जा सकती है, हमारे लिए एक बड़ा significance यह create कर सकती है, शायद तुम्हें वहाँ जाकर वो पसंद भी आ जाए, वायलेट कहती है कि मुझे पता है कि मुझे वो पसंद पर यह सच है, तुम्हें नहीं लगता कि तुम कुछ enjoy कर पाऊगी, पर फिर भी बहुत सारी चीज़ें कि तुमने experience नहीं की है, वायलेट कहती है कि मैं teacher से बात करने वाली हूँ, मैं प्रोजेक्ट नहीं करने वाली और वहाँ से चली जाती है, नेक्स दे हम स्कूल में दे क्या एक्सिडेंट में हुई थी, इसलिए बहुत ही डरती है, थियो भी इसके लिए मान जाता है, यह दोनों फिर बाइसिकल पर निकल पड़ते है, रस्ते में थियो पुछता है कि अगर तुम्हें कहीं भी जाना होगा, तो तुम कहा जाओगी, वायलेट अपनी sister के साथ क कालिफॉर्निया में रहे रही थी, वो फिर से बहाँ जाना चाहती है, थियो कहता है कि मैं कहीं ऐसी जगा जाना चाहता हूँ, जहाँ पर पहले कोई भी नहीं गया होगा, थियो फिर जंगल में उसे एक स्पॉर्ट पर लेकर आता है, इन्हें स्कूल प्रोजेक्ट में बत लेता है, उसे बुछता है कि सबसे उची जगा पर आकर तुम्हें कैसा लग रहा है, वायलेट कहती है कि मैंने लाइफ में इससे घटिया चीज नहीं देखी, और ये दोनों हसने लग जाते है, इसके बाद थियो कुछ पेनिस लेता है, और वहाँ वो थे इसके मेमरीज मे इस पेनिस को गार देता है, वायलेट की तरफ वह स्टेर करने लग जाता है, वायलेट कुछती है, ये क्या कर रहे हो, थियो कहता है कि ये एक कॉंपिडिशन है, ये दोनों एक दूसरे के साथ अब जरा कमफर्टेबल होने लग गए है, रात में सिस्टर के साथ जब थियो वायलेट की घर के बाहर आ जाता है, वो उसे उसके साथ चलने के लिए कहता है, वायलेट मानने रहे होती है, तो छोटे पत्तर उसके खिड़के पर फेकने लग जाता है, इसके बाद वो मान जाती है, और इसके बाद ये चलते चलते एक सुमसान जगा पर आ जाते है, इस मरने से पहले उसे जागना है यानि कि वो जिन्दा महसूस करना चाहता है वायलेट लिखती है कि मैं मरने से पहले ब्रेव बनना चाहती हूँ यह तोनों वहाँ पर बैठते हैं और वायलेट अपनी सिस्टर के बारे में कहने लग जाती है वो कहती है कि मेरी सिस्टर भी तुम एक best friend थी उसकी sister को define करता है कि एक best friend थी वाइलेट से पूछता है कि तुम्हारे gravestone पर तुम क्या लिखोगी वाइलेट कहती है कि मैं यहाँ पर थी यानि कि इस दुनिया में वो थी ऐसा अपने gravestone पर लिख कर जाना चाहती है थी वो को यह बहुत ही पसंद आता है थी वो मैं तुमसे वो चुरा लूँगा मैं भी अपने gravestone पर वही लिखूँगा इसके बाद हम देखते कि नेक्स दिन वाइलेट का mood जरा अच्छा होता है वो अपने फादर को भी pancakes बनाने में help करती है नेक्स दे वाइलेट जब अपने school में आती है तो अपने friend से कहती है कि वो लॉकर में एक स्टोन होता है उसमें लिखा आता है कि अब तुम्हारा turn है थियो उसके पास आता है तो वाइलेट पूछती है कि यह क्या है थियो कहता है कि मैंने तुम्हें कुछ जगाए दिखाई है तुम भी मेरे साथ और जगा पर आ सकती हो वाइलेट के थिके मैं मनें पर थियो अपने आपको रोक लेता है, इसके बाद थियो कॉंसिलर के बाद हमें दिखाया गया है, कॉंसिलर उसे फेसे बुचता है कि तुह ये लाइफ कैसी चल रही है, थियो अपने कॉंसिलर से अभी भी बात नहीं कर रहा, कॉंसिलर थियो को अपसेट देखकर कहता है कि उन्हें बहुत याजिब लगता है वाइलेट बाहर निकलती है और थियो से पूछती है कि तुम्हें कर क्या रहे हो थियो कहता है कि मैंने एक अमेजिंग जगा ढूंडी है जहां पर हम जा सकते है वो बहुत ही दूर है तो वाइलेट को कार में आना पड़ेगा वाइलेट इ दिता है और कहता है कि सिर्फ तुम गाड़ी में आकर बैठ जाओ मैं तुम्हें फोस नहीं करने वाला वाइलेट की मदर फादर बाहर आते हैं और पूछते है कि क्या हो रहा है थियो उनके पास जाता है अपने आपको इंट्रटूस करवाता है थियो उनसे कहता है कि हम स्क पर उसे मिल नहीं रही थोड़ी दिर में इसे मिल जाती है और अब अपनी जर्णी पर यह निकल पड़ते है गाड़ी में बैटकर वाइलेट बहुत ही डर रही होती है पर वो गाना लगाती है थियो की गाने की च्वाइस बहुत ही अजीव गरीब है इस पर वो हसने लग जर्ण आप कमफटेवल महसूस करती है आगे गाड़ी में चलते है तो वाइलेट को फिर से उसकी सिस्टर की याद आती है वो कहती है कि जो भी हुआ था यह बहुत ही सड़न हुआ था मुझे डारेक्ली हॉस्पिटल में ही पता चला कि मेरी सिस्टर गुजर चुकी है यह भी वाइलेट को सहारा देता है ति हो फिर उसे उस जगा पर लेकर आता है यह एक छोटा सा रोलर कोस्टर होता है यह देखकर वाइलेट उस पर बहुत ही हस्ती है इसके बाद यह दोनों इस रोलर कोस्टर बैठते हैं और बहुत मज़े करते हैं वहाँ से वापस आते वक् बुग देता है है। है कि जहाँ पर भी हम गए थे, उसके बारे में अब तुमहें लिखना है। वाइलेट को लिखना अच्छा लगता था, पर उसकी शिس्टर की जाने के बाद, कुछ भी लिख नहीं रहे थी। तो अब उसके वो कह रहा है, कि तुम्हें कुछ लिखना है क्यूंकि तुम राइटर हो। Walet असते हों कहती है कि तुम बहुत ही पूश हो। Thiillo अपनी दारिभ में कहता है कि मैं bold हू, exciting हू, sexy हूं इस पर ये दोनों बहुत हसते है। । इसके बाद Thiillo कहता है तुमें पता है कि मैं तुम्हें क्यों इतना लाइक करता हूँ, तुम्हें सब कलर्स मुझे दिखते हैं, और वो भी फुल ब्राइटनेस में, यहाँ पर शाम हो चुकी है, जिस रस्ते से जा रहे हैं, उसके आस पास बहुत ब्यूटिफुल खेत होते हैं, थियो गाड़ी रोक लेता है, वाइ गाएब हो जाता है, थियो के फ्रेंड से वाइलेट पुछ थी है, कि इसने ऐसा क्यों किया है, वो मैरे टेक्स मैसेजजेस वगरा भी रिप्लाइ नहीं कर रहा, कि फ्रेंड कहते हैं, कि कभी कभी थियो ऐसा करता है, उसे कुछ स्पेस चाहिए होता है, इसलिए एक दो दि करनी कोई भी सरोत नहीं है, दो दिनेंगे और अच्छानएक से वाइलेट के घर पर थियो उसके पैरंट से बात करने लग जाता है, वाइलेट उस पर बहुत इनाराज है पर थियो उसे डारेक्ली बहार लेकर आता है, वाइलेट को मनानने के लिए उसने बहुत सरे और स्मिंग करनी के लिए जाना चाहता है। वाइलेट को कहता है कि तुम्हें भी आना चाहिए। वाइलेट को कहता है कि तुम डर क्यों रही हो। वाइलेट कहता है कि मरने से मैं डर रही हूँ। तियों कहता है कि मुझे पता है कि यह सच नहीं है। वाइलेट से पुछता है कि लाइफ में सबसे ज़ादा किस चीज से तुम डरती हो। वाइलेट के दीक में डरती हूँ कि मैं सही से जी नहीं पाऊंगी। त्यों कहता है यह ही तुम्हारा चांस है। इसके बाद यह दोने दुसरे को किस करते हैं और इस लेक में कूछ जाते हैं। यह पाने बहुत ही थंडा होता है तो थोड़ा सा रेगरेट भी करते हैं। बाहर निकलने के बाद वाइलेट पुछती है कि तुम किस चीज से सबसे डरते हो। थियो कहता है कि मेरी सिस्टर को लूज करने से मैं बहुत डरता हूँ। क्योंकि उसके लाइफ में उसकी सिस्टर बहुत ही इंपोर्टन्ट है। थियो फिर से लेक के बाटर में देखना चाता है तो कूछ जाता है। थोड़ी देर तक वो बहार ने निकलता तो भारेट बहुत ही डर जाता है। कहती है कि तुम्हारे बारे में मुझे कुछ ना कुछ तो रील चीज बताओ वरना हमारा जो है हिसे सब कुछ खतम हो जाएगा। थियो के बॉड़ी पर एक बड़ा सा स्कार है इस बारे में वो कहता है वो कहता है कि मेरे फादर बहुत ही वाइलेंड थे और मैं बहुत ही छोटा था एक दिन उसके फादर वाइलेंड हो जुगे थे और थियो उनके सामने आ कया था इसी वज़े से उसे इंजूरी हुई थी तियों फिर कहता है कि कभी-कभी मुझे कुछ स्पेस चाहिए होता है मैं मेरे थौट्स को सही से कर नहीं पाता वह एक दो दिनेों के लिए अकेले सोचने के लिए चला जाता है वाइलेट भी उसे समझ लेती है रात में वह पुराने रेल्वे स्टेशन पर आते है तियों ने वाइलेट के लिए पहली बार जो सौंग लिखा था बीज का तो फिर से वह गाने लग जाते है ये दोनों इस दुसरे के बास आजाते है और इंटिमेट हो जाते है इनने घर वापर जाना था पर रात बार यही सो गए होते है सुबा होने पर जल्दी से घर पोचते है वाइलेट के मदर अन फादर बहुत ही अफसेट है वाइलेट अंदर जाती है और थियों ने समझाता है कि यह सब मेरी गल्दी थी यह मेरी वज़े से हुआ था वाइलेट को प्लीज कुछ भी मत बोलना थियो घर पर आता है और वाइलेट के पैरंस उस पर अफसेट होंगे इसी वज़े से वो बहुत ही अफसेट हो जाता है सब चीज़े वो फेकने लगता है नेक्स डे स्कूल में हम देखते है कि वाइलेट का एक्स बॉइफेंड फिर से उसे बात कर रहा होता है यहाँ पर थियो आता है तो एक्स बॉइफेंड केता है इस फ्रीक के साथ तुम क्यों रहना चाती हो थियो पहले ही अफसेट था उसे उसने फ्रिक बुलाया है इस पर इन दोनों का जगड़ा हो जाता है थियो अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाता वायरेट बहुत ही जिला थी है तब उसे वो जाने देता है थियो डारीली स्कुल चोड़कर घर आ जाता है मेकसिन में देखते हैं थियो का फ्रेंड और वायरेट एक दूसरे से बात कर रहे है थियो का फ्रेंड थियो को रोकनी कोशिश कर रहा था तो इसे भी थोड़ा सा लग गया था थियो का फ्रेंड वायरेट से कहता है कि अगर तुम थियो के साथ रहना चाती हो तो भी ये सब चीजे तुम्हें इग्नोर करनी पड़ेगी वो दिल का बहुत ही अच्छा लटका है उसके साथ रहना है बहुत ही डिफिकल्ट है वारेट बुछती है कि फिर तुम क्यों उसके फ्रेंड हो तियो का फ्रेंड कहता है कि बच्छपन से हम एक दूसरे की बेस्ट फ्रेंड से और मैं उससे आज फ्रेंड बहुत प्यार करता हूँ तियो अपने कॉल ने उठा रहा एकस मैसेज की भी रिप्लाइ नहीं कर रहा वायरेट डिस्टब होती है और उसके घर पर आ जाती है तियो की सिस्टर से वो बात करती है जो भी हुआ था ये सिस्टर को बताती है सिस्टर भी वरी करने लग जाती है इसके बाद हम देखते हैं कि तियो सपोर्ट ग्रूप में आया है तियो को भी कहा जाता है, तियो अपनी प्रॉल्म में कहता है, कि वो कभी-कभी बहुती गुसे में आ जाता है, वो फिर क्या करता है, उसे समझ में नहीं आता, इसके बाद तियो उसकी सिस्टर जहां काम करती है, वो उससे मिलने के लिए आता है, तियो उसकी सिस्टर से बहुत ही घटी आदमी थे उन्होंने अगर कुछ अच्छी चीज की भी हुई होगी पर फिर भी वह हमें बहुत मारते थे इसी वज़े से हम उसे याद नहीं कर बाएंगे थियो पोच्छता है कि क्या ऐसी कुछ चीज थी जिससे हमारे फादर बदल सकते थे वो फिर से सही से लाइब जी सकते थे थे थियो को लगता है उसकी और उसके फादर में बहुत ही similarities है वो अपने फादर में अपने आपको ही देखता है सिस्टर कहती कि मुझे नहीं लगता क कि वो बदल सकते थे वो एक घटी आदमी थे थियो डूर बिलीव करने लग जाता है कि वो भी कभी बदल नहीं पाएगा वो घर पर आता है और वहाँ वाइलेट है थियो अपसेट था इसी वज़े से उसने अपनी रूम सब तबाह कर दी थी इसके बारे में वाइलेट उस चुका है वाइलेट थियो को वाइस मेसेज छोड़ती है और कहती है कि मैं बहुत ही सौरी हूँ मुझे ऐसा रियाक नहीं करना चाहिए था शाम में वाइलेट अपने फादर के पास है वो अपनी फादर को बताती है कि किस तरह से वो और थियो पहली बार मिले थे उसके फा चार निकालती है वो सिर्फ कार में बेटने से भी डरती थी पर अब खुट ड्राइब करती है और अलग-अलग जगा पर जाकर देखती है जो वो लेक के पास आती है तो थियो की गाड़ी बहा होती है आगे चल कर थियो के कपड़े वगरा उसे मिलती है थियो ने यहाँ से कूत कर सुसाइड कर ली है वायलेट बहुत रोती है जिस जगाव पर भी जाते थे सब जगाव हमें सुनसान दिखाई जाती है थियो का मेमोरेल भी होता है वायलेट अपनी मदर से कहती है कि मैं थियो को बहुत ही मिस करती हो उसके मदर फादर उसे सहारा देते है वायलेट प्रिजेन करता है किस तरह से लोग हमसे चीजे चुपा कर रखते हैं किसे के लाइफ में क्या जल रहा है हमें कभी पता नहीं होता रात में वाइलेट थियो का मैप देखती है इस मैप के बारे में थियो ने कहा था कि एक दिन में तुम्हें एक अलग सी जगा पर लेकर जाना यहाँ पर एक भूख होती है जिसे वो एंट्रीज पढ़ती है इस एंट्रीज में तियो ने लिखा होता है कि मैं यहाँ था यानि कि इस वर्ल में होता है वह जब मूवी के फर्स में बात कर रहे थे तो वाइलेट ने कहा था कि मैं अपने ग्रेव स्टोन पर लिखूंगी कि मैं यहाँ थी थियो ने कहा था यह लाइन में तुमसे चुरा लूँगा और यही उसने किया है अब नेकसिन में हम देखते है कि स्कूल प्रोजेक्ट जो था इसके बारे में उन्हें लिखने के लिए कहा गया था वाइलेट ने जो सब लिखा है यह सब प्लास को सुना रही है यह कहती है कि मैं चीजों के बारे में वरी करती थी पर वो मिनिंगलेस था मुझे लगता था कि इस लाइफ को जीने कि मैं डिजर्विंग नहीं हूँ पर फिर फिर थियो मुझे मिला उसने मुझे सिखाया कि मुझे वरीड होना चाहिए कि मेरे लाइफ में जीनी पाऊंगी उससे मिलने के बाद मैंने रियलाइज किया कि मैं गलत चीजों को लेकर वरीड थी थियोंने मुझे सही से जीना कैसे है यह सिखाया उसने मुझे अलग-अलग जगा पर जाना सिखाया उसने मुझे सिखाया कि वर्ल में सबसे उचाई में जाने के लिए तो यह mountain climb करने कोई भी जरूरत नहीं है बहुत ही छोटे से अगली places भी आपके लिए बहुत ही बड़े हो सकते हैं आपके लिए beautiful बन सकते हैं अगर आप उनके लिए कुछ time निकालो कभी-कभी आप lost महसूस कर सकते हो वर्फेर से आपको fight करना है उसने मुझे life में आगे कैसे बढ़ना है यह सिखाया उसने मुझे सिखाया है कि जिन्दगी में कितनी भी dark time क्यों ना हो मुवी के सब messages इसी वाइलेट्स के डायलोग में हमें पता चल जाते हैं एही मुवी end हो जाती है इस मुवी में हमने देखा कि छोटी-छोटी चीजे भी बहुत ही beautiful हो सकती है जब मैं record कर रहा हो तो भी पंचियों की आवाज यह आ रही है sun आने वाला है और sky बहुत ही blue है यह आज की दिन का सबसे beautiful moment है आज की वीडियो हम यही कतम करते है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो please इस वीडियो को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी इस तरह की movies लेकर आते रहता हो तो please इस चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दबाने में मत भूलिये हम फिर सी मिलेंगे के और एक नहीं movie के साथ तब ते के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये शायद आप इस bird को सुन सकते हो